हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा एक और नई वीडियो पे। इस वीडियो पे मैं आज आपको Poco F three G T का छोटा सा गेमिंग रिव्यू दूंगा और वीडियो को एंड तक देखना, मैं पूरा डिटेल पे बताऊंगा इस फ़ोन को आपको लेना है नहीं लेना है। इसका कैमरा वगैरह तो नहीं है, बाकी बस गेमिंग के लिए ही मैं बताऊंगा आप लोगों को। गाइस पहले बात करते हैं इसका स्क्रीन का रिफ्रेश रेट। ये है आता है सुपर एमोलेड स्क्रीन के साथ, one twenty hertz refresh rate है इसका। और इसका जो चिपसेट है वो थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड है क्योंकि इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी का बारह सौ प्रोसेसर यूज़ करा गया है, जो कि गेमिंग के लिए इतना ख़ास नहीं माना जाता। ज़्यादातर स्नैपड्रैगन चिपसेट ही जो बनाता है उसका ही बेटर रहता है अब गेमिंग के लिए। लेकिन इसमें भी गेमिंग ठीक ठाक चलता है, नाइन्टी एफ पी एस का सपोर्ट है। लेकिन यार नाइन्टी एफ पी एस ना बस स्मूथ तक ही सपोर्ट देता है, बाकी H D H D R में उसमें ना एक्सट्रीम का ऑप्शन नहीं है, लाइक सिक्सटी एफ पी एस नहीं देता। ये थोड़ा मेरे को ऑकवर्ड सा लगा क्योंकि ये इसका जो डिस्प्ले है वो तो कैपेबल है और चिपसेट भी ठीक ठाक है यार, बारह सौ जो है डायमेंसिटी का ये चिपसेट चला देगा। लेकिन पता नहीं इन लोगों ने ऑप्शन नहीं दिया क्यों, शायद ये कुछ अपडेट वगैरह के बाद आ, हो जाए ठीक। लेकिन नाइन्टी एफ पी एस आप लोग खेल सकते हो स्मूथ में। और गाइज इसका जो चार्जर है ना, वो चार्जर भी बहुत फास्ट दिया हुआ है, सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जर है, सोनिक चार्जर बोल के दिया है उन लोगों ने।
से काम नहीं होता बेटा।
और चार्जिंग स्पीड भी अच्छा खासा है यार, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसका दिक्कत यही है, पता नहीं यार नाइन्टी एफ पी एस तो देता है स्मूथ में, लेकिन बैलेंस वगैरह पे ना फोर्टी एफ पी एस में कैप रहता है, तो वो थोड़ा, और अल्ट्रा तो नहीं चलता इसमें, जो अल्ट्रा एच डी है उसका ऑप्शन नहीं है। आ, बाकी फ़ोन्स पे अल्ट्रा पे फोर्टी एफ पी एस ही देता है मैक्स टू मैक्स, और उस पर खेलता भी कोई इतना ज़्यादा नहीं है, तो उसका तो बात नहीं करते।
ये बनिया है भोसड़ी के कोई नहीं है, सच में नहीं है भाई कोई।
लेकिन अगर आप लोग सोचो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और इतना महंगा है ये फ़ोन, तो इसमें at least H D R extreme का सपोर्ट होना चाहिए था। नाइन्टी एफ पी एस है वो एक प्लस पॉइंट है, वो उसका बात नहीं कर रहा। बाकी यार इसका थोड़ा सा जायरो है ना, थोड़ा लेगी लगा मेरे को, क्योंकि मैं बहुत खेला हूँ बहुत डिवाइसेस पे, और ये प्राइस रेंज के हिसाब से बोल रहा हूँ गाइस। वैसे जायरो तो अच्छा है आ, लेकिन जिसका जो प्राइस है लगभग twenty six twenty seven thousand है, तो उतना मैं आपको है ना ये इसका जायरो थोड़ा सा आपको इतना स्मूथ नहीं लगेगा।
कह रहा हूँ भाई बीड़ी नहीं लाया हूँ, बीड़ी लाया।
बाकी सब ठीक है यार, आप देख ही सकते हो। बाकी ये इसमें इस गेम में आप लोगों को पता चल जाएगा जायरो कैसा। देखो मैं मेरा गेम प्ले जिसने पहले भी देखा होगा उसको भी आइडिया होगा, इसमें थोड़ा एम वगैरह चूक हो रहा है, क्योंकि हो सकता है यार मैंने एक दिन ही खेला तो इसलिए मेरे को सेट नहीं हुआ फ़ोन हाथ पे, उसका भी रीज़न हो सकता है। लेकिन मुझे जितना तक लगता है मैंने बहुत फ़ोन्स पे खेले हैं तो उनमें ऐसे मेरे को ऐसा कुछ दिक्कत नहीं हुआ था, बस इसी फ़ोन पे दिक्कत है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ यार जिन जिनके पास ये डिवाइस है बुरा मत मानना यार, अच्छा खासा डिवाइस है, आप लोग कैसे रिव्यू दे रहे हो भाई। जो मेरे को लग रहा है मैं वही रिव्यू दे रहा हूँ। और हाँ गाइज़, मैं इसका जो कैमरा वगैरह मेरा सेटअप इतना अच्छा नहीं है, इसलिए ना मैं फ़ोन वगैरह का पूरा वो नहीं डालता।
तो लास्ट वीडियो पे एक बंदे ने कमेंट करा था यार शायद तुम पे ये फ़ोन नहीं होगा इसलिए तुमने अच्छा से नहीं डाला। तुमने स्टार्टिंग में देखा ही होगा यार बैकग्राउंड कैसा है, वैसे मैं कैसे वीडियो बना के डालूँ। और इतना ख़ास कैमरा भी नहीं है, मतलब जैसे गेम खोलता हूँ ना तो वो कैमरा क्या ब्राइटनेस बढ़ जाता है, डी एस एल आर जैसा कहाँ होगा यार। और मेरा इतना औकात भी नहीं है कि मैं एक डेढ़ लाख का डी एस एल आर लूँ और पचास साठ हज़ार में रूम का सेटअप करूँ, भाई उतना मेरा औकात नहीं है। तो यार जिसको ट्रस्ट नहीं होता वो वीडियो मत देखना यार, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। जो मेरे सब्सक्राइबर है या फिर जो नए नए आए हैं जिनको अच्छा लगता है वीडियो वो देखो यार। मुझे दो सौ तीन सौ व्यू पे भी मैं खुश हूँ, बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। बाकी कुछ हेटर्स रहते हैं जो यार उल्टा पुल्टा कमेंट करते हैं, तो उनके लिए तो मैं कुछ नहीं कर सकता। तो आज के लिए बस, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट तो करना ही करना यार। वीडियो कैसा लगा कमेंट करना। बाय।